समिधान के सत्तर वर्ष हमारे लिए हर्ष, उत्कर्ष और निस्कर्ष का गाम मीना जुला भाव लेकर के आए हैं हर्ष ये हैं कि समिधान की भावना अटल और अडिग रही है अगर कभी कुछ इस तरह के प्रयास हुए भी है तो देश वांचियों ने मिल करके उनको असभल किया है समिधान पर आँच नहीं आले दी है उत्कर्ष इस बात को हम जुरूर रजिश्चा करते हैं कि हमारे समिधान के मजबूति के कारण ही एक भारत स्रेश्च भारत की तरफ हम आगे बढ़ पाए हैं हमने तमाम सुधार मिल जुल करके समिधान के दाइरे में रह करके किये हैं और निश्कर्ष ये हैं कि ये विशान और विविद भरा भारत प्रगती के लिए सुनहरे बविश के लिए नए भारत के लिए भी हमारे सामने सिर्फ और सिरफ समिधान समिधान की मर्यादाए समिधान की भावना यही एक मात्र रास्ता है एशह पंथा है हमारा समिधान हमारे लिए सबसे बड़ा और पवित्र ग्रंथ है एक ऐसा ग्रंथ जिसमें हमारे जीवन की हमारे समाच की हमारी परंपराव हमारे मान्यताव हमारे वहवार हमारे आचार उन सब के साथ का समावेश हैं साथ-साथ अनेए चुनोतियों का समाधान भी है हमारा समिधान इतना व्यापक इसलिए है क्योंकि इसमें हमें बाहरी प्रकाश के लिए अपनी खिड़कियां खोल रखी है और उसके साथ भीतर का जो प्रकाश है उसको भी और अधिक प्रज्वलित करने का अवसर भी दिया है